याज फ्रेंड्स स्वागत आपका आज के इस वीडियो में जो कि यह मैत की कंसेप्टिवल वीडियो जो रोग कि रोज सुबह दोपार में बारा बज होती है लेकिन अब यह सुबह में ग्यारा बज होगी और इसमें हम 2-3 कोशन कवर करते हैं जो कि बिल्कुल जो कंसेप्ट बेस पे होते हैं और यह सभी एक्जाम के लिए इंपर्टेट रेखास करके सूपर्टेट लेखफाल रेले गुरुबडी और भी सभी वंडे एक्जाम के लिए तो चलिए शुरुबात करते हैं आज की सेशन की महत्रपुड कोशन है इसको जरूर देखेगा एक ब्यक्ती 11 केले 10 रुपए में खरीदता है और 11 रुपए में 10 केला बेचता है इसका लाब प्रत्सत कितना हुए बताना है तो इसको लगाने के लिए आपको कोई फर्मुला यूज नहीं करना है इस तरफ आप लिखेंगे संख्या यानि कि वस्तों की संख्या और इस पहले क्या कर रहा है वह 11 रुपए में तकेला खरीद रहा है 15 11ी रहा है और यहीं कि लिखेंगे दस यान कि 11 केला दस खरीद रहा है और वह बेच्छ की निमन में रा है वह 10 केला 11 के भाव से भीच रहा है आप क्या करना हो इसंदर म GitHub करना है और इस का इस तरफ किसा दल剛剛 1210 और 10 दही में 100 अब दोनों का अंतर कितना आ रहा है दोनों का अंतर आएगा पस 21 21 अंतर आएगा आपको लिखना क्या है 21 21 लिखेंगे बटे जो कम वैलू है उसको नीचे लिखेंगे और गुड़े 100 कर देंगे यह आपका प्रत्सत लाब हो जाएगा तो 100 से 100 कर जाएगा कितना आएगा 21 प्रत्सत का उसको क्या होगा लाब होगा जो कि आपसा नंबर दी में दिया गया दुबारा देखिए इस तरह आप लिखेंगे संख्या इस तरह लिखेंगे दाम 11 केला खरीद रहा है 10 रुपे में और बेच कितने इम रहा है 10 केला बेच इसको आपको क्रास्स में करना है गयारे करेंगे तो 120 आगा आप दोनों का अन्थर कितना 21 का उसको लाब हो रहा है इसको प्रत्सत लाब में करने के लिए 21 और जो कम वैल है उसको नीचे और गुड़ी 100 कर देंगे तो यह आपके पास निकल का जाएगा उसका लाब सव सव कड़ जाएगा सिता सिता बचेगा 21 प्रिसत को लाब हो रहा है जो कि आपसन नंबर बी में दिया गया है बी बिल्कुल करेक्ट है चलिए अगला कोशन देखते हैं यदि दो संख्याओं के वर्गों का योग 40 तथा गुड़नफल बारहे है तो दोनों संख्या ग्यात करो इसको आपसन से आप कैसे लगांगे आपको देखिए सबसे पहले तीन चार नीचे की दूब आपसन देखते हैं आठ और पांच आठ कितना होता है चौन सट होता है और कि वर्गों का योगफद 40 नहीं हो रहा है इसलिए यह आपसन कट जाएगा अब बात करते हैं पहले आपसन की पहले आपसन क्या है पहले आपसन तीन तरीकर 9 और 4 चोके 16 यह कितना हो रहा है यह भी हमारा एंसर नहीं है तो एंसर कोई साबाद सिवा लागा इसको देख लि पर बी साप साप दिख रहा है बी बिल्कुल करेक्ट है तो चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला जो कोशन हमारे पास है किसी सहर में पुरसो एवां महलाव की जनसंख्या में अनुपात 12 अनुपात 13 हो तो जनसंख्या में महलाव का प्रसत बताना है सबसे और के दोनों को जोड़ेंगे तक इतना है का 25 हाँ थो आ हमसे क्या पूछा है हमसे पूछा पूछा है हमारे पास निकला गया से निदे कर दो इसको प्रत्षत करने लिए 25 25 25 तेरे जोग का 52 करेंगे कितना जगा 52 प्रत्सत क्या है उसमें महिलाया है जो की आपसर नंबर ए में दिया गया है यह बिल्कुल करेक्ट है तो चलिए हम उम्मिद करते हैं आपको इस पसंद आएगा से पसंद आया ते विडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद